मैंने एक फिल्म लिखी है जिसका नाम है मामा की लाडो। मामा नाम को केवल शकुनी और कंस के रूप में ही दर्शाया गया है। इस फिल्म में मामा को केंद्रित किया गया है, इस फिल्म में राजनीति को केंद्रित किया गया है।
कहीं ये फिल्म भाजपा को लाभ पहुंचाने के लिए तो नहीं बनाई गई है?
पहली बार भारत के इतिहास में होगी जहां पे मामा को उसकी भांजी माँ कह के बुलाती है।
इस आपकी फिल्म में और चुनाव में कोई संबंध है क्या?
जब लोहा गर्म हो तब हथौड़ना हथौड़ा मारने का महत्व है। मैं आज फाइनल कर देता हूं कि चुनाव के दस दिन पहले मेरी फिल्म पर्दे पे टंगेगी।
जिस तरह राजनीति समाज को प्रभावित करती है, उसी तरह सिनेमा भी समाज को प्रभावित करता है। एक अच्छा सिनेमा कई वर्षों तक अपने सबक की छाप छोड़कर जाता है और समाज उससे प्रेरणाएं लेता रहता है। बघेलखंड भी एक ऐसी ही भूमि है जहां पर पिछले कुछ वर्षों से यहाँ का रीजनल सिनेमा पल्लवित हो रहा है और आगे बढ़ रहा है। हम अपनी चुनावी यात्रा के दौरान बघेलखंड में हैं, विंध्य क्षेत्र की यात्रा पर हैं और इस दौरान कुछ कलाकारों से भी मिल रहे हैं ताकि उनके विचारों को भी समझें, उनके विचारों को राजनीति कैसे प्रभावित करती है और उनका सिनेमा समाज और राजनीति को कैसे प्रभावित कर रहा है। हमारे साथ कैलाश पयासी जी हैं और अंजली पयासी जी हैं। ये दो चेहरे जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ये इस इलाके में फिल्म मेकर की पहचान रखते हैं। कैलाश जी ने एक फिल्म हाल ही में लिखी है जिसका नाम है मामा की लाडो और ये फिल्म कुछ ही दिनों में सिनेमा घरों में आएगी। ये हिंदी भाषा की फिल्म है और इस फिल्म के ज़रिए नारी उत्पीड़न से लेकर नारी सशक्तिकरण जैसे संवेदनशील विषय को छुआ जा रहा है। कैलाश जी और अंजलि जी का दावा है कि ये फिल्म समाज को तो प्रभावित करेगी ही, मध्य प्रदेश को भी प्रभावित करेगी, जहां पर नवंबर के महीने में चुनाव होने वाले हैं। अंजलि जी इस फिल्म में मुख्य किरदार निभा रही हैं। कैलाश जी, थोड़ी बहुत तो कहानी मैंने आ, अभी कहानी नहीं बल्कि पृष्ठभूमि रखी है। क्या फिल्म का कॉन्सेप्ट है और कब तक ये फिल्म सिनेमा घरों में आएगी?
जी जी सब सर्वप्रथम आपके सभी दर्शकों को मैं नमस्कार करता हूँ। मैं पेशे से पत्रकार हूँ और चौदह वर्ष का पत्रकारिता का मेरा करियर रहा है। बहुत कुछ करने की इच्छा थी। इसके पहले एक फ़िल्म मैंने लिखी थी और किन्हीं कारणों से वो पर्दे तक नहीं जा पाई। उसके बाद मैंने एक फ़िल्म लिखी है जिसका नाम है मामा की लाडो। जैसा कि टाइटल से ही स्पष्ट हो रहा है कि इसमें मामा शब्द है और लाडो शब्द है। यहाँ से आप समझ सकते हैं कि आज तक फिल्म जगत में मामा नाम को केवल शकुनी और कंस के रूप में ही दर्शाया गया है। इस फिल्म में उसको हमने पूरी तरह से बदल दिया है।
अच्छा।
ये पहली बार भारत के इतिहास में होगी जहाँ पे मामा को उसकी भांजी माँ कह के बुलाती है।
ये फिल्म नारी सशक्तिकरण पर आधारित है। इसमें जो महिला कलाकार होती है उसकी माँ बचपन में तीन साल की उम्र में उसके माँ बाप ख़त्म हो चुके होते हैं। मामा उनका पालन पोषण करता है और इस तरीके से पालन पोषण करता है कि बिना माँ बाप की लड़की विधानसभा तक का सफ़र तय करती है, विधायक बनती है।
विधायक बनती है। आप इस किरदार को निभा रही हैं तो इस फिल्म में विधायक बनने जा रही हैं। नेतागिरी या राजनीति के कुछ लक्षण आपने अपने आसपास के नेताओं से सीखे हैं?
<laughs> नेताओं का क्या बोलूँ मैं, सबसे बड़ा तो झूठ ही बोलते हैं नेता।
तो झूठ बोलना कम से कम फिल्म के लिए सीख लिया कि नहीं?
बिल्कुल, बिल्कुल।
क्या कहानी है, आपको क्यों ये कहानी पसंद आई? आप मुख्य किरदार में हैं इस कहानी में, क्या खूबसूरती इस कहानी की आपको नजर आई?
आप इस इसको देखेंगे ना, सुनेंगे ना, तो आपको खुद ही समझ में आएगा कि क्यों पसंद आई मुझे ये।
इसको इसको हम नहीं नहीं इसको हम दूसरे तरफ से भी समझ सकते हैं।
अरे हमारे दर्शक तो तब देखें जब एक जिज्ञासा जगेगी उनमें।
क्या होता है कि फिल्म रिलीज़ के पहले बहुत सारी बंदिशें होती हैं जिसको हम पूरी तरह से जनता के सामने नहीं रख सकते हैं।
सामने नहीं रख
हाँ बिल्कुल, हाँ।
इसका एक टोटल क्लियर कॉन्सेप्ट है। क्लियर कॉन्सेप्ट ये है कि आज तक आपने ये सुना होगा कि हर सफल व्यक्ति के पीछे एक महिला का हाथ होता है, लेकिन आपने ये कभी किसी के मुंह से नहीं सुना होगा कि हर सफल महिला के पीछे एक पुरुष का हाथ होता है, जबकि ये बात भी उतनी सत्य है।
हम्म हम्म।
इस फिल्म के माध्यम से हमने ये साफ मैसेज दिया है कि यदि हम भरोसा करके अपनी बहन और बेटी को सपोर्ट करें तो हमारी बहन बेटियां भी वो सब कुछ हासिल कर सकती हैं जिसकी हम कल्पना मात्र कर सकते हैं। ये फिल्म टोटल एक भविष्य को दर्शाया गया है कि यदि परिवार के किसी भी सदस्य का उसके प्रति सपोर्ट है तो वो कुछ भी हासिल कर सकती है। और जिस तरीके से इस फिल्म में एक बिन माँ बाप की बच्ची विधानसभा का सफ़र तय करती है, उसी तरीके से हर बच्ची को उम्मीद दिखेगी।
कहानी सिर्फ नायिका को केंद्रित करके ही लिखी गई है या राजनीति को भी केंद्रित किया गया है?
इस फिल्म में नायिका को केंद्रित किया गया है, इस फिल्म में मामा को केंद्रित किया गया है, इस फिल्म में राजनीति को केंद्रित किया गया है। इस फिल्म में जनता के प्रति किस राजनीतिक पार्टी की किस तरीके से सोच है उसको भी अप्रत्यक्ष रूप से। इस फिल्म में बीजेपी कांग्रेस किसी का प्रत्यक्ष रूप से कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, लेकिन ये फिल्म कहीं ना कहीं किसी न किसी विचारधारा को सराहना देती है और कहीं ना कहीं किसी न किसी विचारधारा को डिमोलिश करती है।
मामा की लाडो सुनकर कहीं ये फिल्म भाजपा को लाभ पहुंचाने के लिए तो नहीं बनाई गई है?
जी।
क्योंकि मामा तो शिवराज हैं, एक प्रचलित नाम उनका शिवराज है, और उन्होंने लाडली लक्ष्मी और लाडली बहना, तो मामा की लाडो से रिलेट कर रहा है उनका, उनकी पार्टी और उनकी विचारधारा।
जी। जी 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 आ, देखिए देखिए कोई भी काम आप करते हैं, जब तक उसमें सस्पेंस नहीं आता तब तक ना ही जनता आती है ना ही किसी की रुचि आती है। मैंने जिस दिन स्टोरी लिखी थी उस दिन ही मैंने उसकी सफलता का राज भी लिख दिया था कि आगे चल के मेरी फिल्म को लेके किस किस तरीके के घटनाक्रम होने वाले हैं।
सबका सवाल यही रहता है।
ये फिल्म मध्य प्रदेश नहीं पूरे भारत के इतिहास में एक ऐसी फिल्म होगी जिसको आ, रोकने और जिसको प्रमोट करने के लिए वो शक्तियां सामने आएंगी। मैं भविष्य की बात आपसे कर रहा हूँ। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, तीनों जगह मेरी फिल्म बहुत अच्छी तरीके से देखी जाएगी, सराही जाएगी और इतिहास कायम करेगी, ये मेरा अभी से दावा है।
सिनेमा में, सिनेमा पर रिलीज होगी या ओटीटी प्लेटफॉर्म पर?
सिनेमा नहीं, सिनेमा पे रिलीज़ होगी।
सिनेमा पर रिलीज। कब तक रिलीजिंग का?
हाँ, सिनेमा और रिलीज़ मैं आज फाइनल कर देता हूँ कि चुनाव के दस दिन पहले मेरी फिल्म पर्दे पे टंगेगी।
एक सवाल बाद में करेंगे आपसे, पहले आपसे मैडम से एक सवाल कर लें। मामा की लाडो में एक केंद्रीय भूमिका आप निभा रही हैं। वर्तमान में समाज में या राजनीति में महिलाओं की जो भूमिका है उसको किस तरीके से देखती हैं आप?
महिलाओं को
जो पचास फीसदी आरक्षण की बात शिवराज जी ने कही कि हम चुनाव में, आप चूंकि राजनीति, आपकी लाडो भी राजनीति में जाती है, शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हमने छोटे चुनावों में पचास फीसदी आरक्षण दिया ताकि औरतें छोटे चुनाव जीतें और वो फैसले लेने वाली कुर्सियों तक पहुंचें। तो ये फैसला हो या और जो फैसले हैं राजनीति में महिलाओं को लेकर किए जाते हैं, उनको भी कभी ऑब्जर्व करती हैं?
बिल्कुल।
एक लास्ट फाइनल सवाल आपसे कैलाश जी, इस आपकी फिल्म में और चुनाव में कोई संबंध है क्या?
नाइन्टी नाइन परसेंट संबंध है। मेरी फिल्म जो है, देखिए आपने देखा होगा जब लोहा गर्म हो तब हथौड़ना हथौड़ा मारने का महत्व है। और किस वक्त पे, जैसे न्यूज़ कंटेंट की बात कर लें, वर्तमान में राजनीति चलती है, आप राजनीति दिखाएंगे आपके व्यूज़, लाइक, सब चीज़ें परफेक्ट हो जाएंगी। तो मैं समय के साथ चलने वाला व्यक्ति हूँ। मैंने मौके की नज़ाकत देखी और नज़ाकत पे मैंने काम किया है। एक बात ज़रूर सत्य है, मैं पेशे से पत्रकार हूँ, आप आ, सोशल मीडिया में एक्टिव हैं, लाखों में आपके फॉलोवर हैं इंस्टाग्राम पे, और विगत सात वर्षों से इस फील्ड में काम कर रही हैं। आप ये समझ के चलिए कि हम कर भी सब कुछ रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। हम बिल्कुल भी राजनीतिक आदमी नहीं हैं। हम अपनी कलम से सारी राजनीतिक पार्टियों की अच्छी छवि और बुरी छवि रोज़ जनता के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। लेकिन रही बात फिल्म की, तो फिल्म का जो मेरे कॉन्सेप्ट है, जो उसके डायलॉग हैं, जो उसका थॉट है, मैं दावा करता हूं कि स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाली लड़की जब मेरे थिएटर में जाके फिल्म को देखेगी तो वो आंसू बहाएगी और कल्पना करेगी कि काश मेरे घर का सदस्य भी मेरे को इस तरीके से सपोर्ट करता तो आज मैं भी कहाँ से कहाँ पहुँच जाता।
चलिए, तो हमारी शुभकामनाएं आपकी फिल्म के लिए भी हैं, जैसा कि आपने कॉन्सेप्ट बताया है। और जो एक बहुत चूँकि पत्रकार हैं तो थोड़ा समझदारी तो आ ही जाती है पत्रकारों के साथ। उन्होंने कहा कि इस फिल्म के ज़रिए वो एक राजनीतिक संदेश भी देंगे, लेकिन क्या देंगे ये सस्पेंस रहेगा। तो जाहिर है कि इस तरह से बात करने से आपकी फिल्म को एक प्रचार तो मिल ही जाता है। आप भी फिल्म को देखने जाइए जब ये फिल्म सिनेमा में रिलीज़ हो। मामा की लाडो नाम से ही ये फिल्म काफ़ी हद तक एक विचारधारा के निकट नज़र आ रही है। अब भविष्य इसका फिल्म का आप खुद देखकर बताइएगा। इस इंटरव्यू में हमारे साथ कैलाश जी और अंजली पयासी जी दोनों थे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस इंटरव्यू को देखने के लिए, और अपनी प्रतिक्रिया भी हमें अपने, अ, कमेंट के ज़रिए आप दे सकते हैं। नमस्कार।